Hello friends, welcome back to my channel. हम मिडिल क्लास का प्रॉब्लम क्या है कि महंगे महंगे सीरम क्रीम नहीं खरीद सकते हैं अपने चेहरे को खूबसूरत करने के लिए। कभी मान लिए गलती से ख़रीद भी लिया तो दूसरे बार ख़रीदने का हिम्मत नहीं होता है। घर पे ही ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो इन सब महंगे महंगे क्रीम को फेल कर देंगे। बस ज़रूरत है कि इसका सही तरीके से इस्तेमाल करें। वैसे भी ये महंगे महंगे जो क्रीम और सीरम होते हैं ये बस धोखा ही होता है, स्किन को ख़राब ही करते हैं और पैसे की बर्बादी ही होती है। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ दो रेमेडी जो बहुत अमेजिंग है। पहली जो रेमेडी है इसके लिए आपको लेना है एलोवेरा का जेल, जो बहुत अच्छा होता है स्किन के लिए। अगर एलोवेरा का लीफ है ना आपके घर तो उससे ज़्यादा प्रीसियस कोई भी नहीं चीज़ है। तो एलोवेरा का अगर आपके पास पेड़ है तो उसका जो जेल है वो ले लीजिएगा। उसके बाद थोड़ा सा उसमें ना टमाटर का रस डाल दीजिए, बहुत अच्छा होता है, क्लींजर होता है टमाटर, और आपकी स्किन के डार्कनेस, सन टैन और आपके स्किन के जो कालापन है उसको दूर करता है। उसके बाद आपको ना यहाँ पे थोड़ा सा ना विटामिन ई कैप्सूल का जो जेल होता है ना वो ले लेना है। इससे बेहतर सीरम हो ही नहीं सकता है। विटामिन ई के नाम पे ना जाने कितने महंगे महंगे सीरम होते हैं। विटामिन ई डायरेक्ट इस तरह से यूज़ कीजिए, आपकी स्किन को झुर्रियों से दूर रखेगा, स्किन में कसावट लाएगा और स्किन में एक बहुत अच्छा जो यंगर ग्लो होता है ना वो लाने में आपकी हेल्प करेगा। अच्छी तरह से मिक्स करके आपको दो मिनट के लिए कम से कम अपने स्किन पे इसको मसाज ज़रूर करना है, ये बात आपको ध्यान रखनी होगी। यहाँ पे लगाने के बाद ओवरनाइट आप इसको छोड़ दीजिए। सेकेंड जो रेमेडी है ना, इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको लेना है लेमन जूस, यानी कि नींबू का रस, जो इसमें विटामिन सी भर भर के होते हैं, जो हमारे स्किन के डार्कनेस को दूर करने के साथ स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करता है, जिससे हमारी स्किन पे जो अनइवन टोन की प्रॉब्लम होती है ना, कहीं काला है, कहीं पे हमारी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो रही है, तो ये प्रॉब्लम को दूर। उसके बाद आपको क्या करना है ना कि आपको यहाँ पे लेना है थोड़ा सा नारियल का तेल, जो बहुत अच्छा होता है, खासकर सर्दियों में अपने स्किन पे ज़रूर लगाना चाहिए। इससे हमारी स्किन मॉइस्चराइज तो रहती ही है, हमारे स्किन में एक बहुत अच्छा ग्लो आता है। इसमें भी विटामिन ई भर भर के होते हैं।
नेक्स्ट।
इसमें हम यहाँ पे लेंगे थोड़ा सा हल्दी, अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी है तो बहुत अच्छा है। इन सबको मिक्स कीजिए और अपने स्किन पे रात में सोने से पहले मसाज करते हुए लगा लीजिए।